Smart Unacedmy YouTube channel पर आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एग्जामिनेशन बोर्ड जो कि ट्वेल्थ 2023, जी हाँ 2023 में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं chemistry के 300 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को जो है हम कवर करने वाले हैं। आपको part one, part two, part three इस तरीका करके, इस तरीका से जो है आपको 300 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिलेंगे chemistry के, जो कि इम्पोर्टेंट होंगे। और साथ ही 1980 से 2022 तक में जो है कभी ना कभी क्वेश्चन पूछे गए होंगे, वो क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। तो बिना देरी के शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, आपको जो यह क्वेश्चन है आपको पार्ट वन में हो सकता है तीस हो, पार्ट टू में चालीस पचास, यानी कि तीस चालीस पचास करके आपको एक वीडियो में तीस चालीस पचास से ज़्यादा नहीं क्वेश्चन दिया जाएगा, क्योंकि लंबा वीडियो हो जाएगा तो आप लोग वीडियो नहीं देखते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो शुरू करते हैं chemistry objective question को। तो ध्यान दीजिएगा फर्स्ट क्वेश्चन में, फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा गया कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है। तो यह क्वेश्चन जो है 2011 में पूछा गया है, आप चाहें तो मिला सकते हैं। तो कौन जो है ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है ये आपको बताना है। तो ताप द्वारा जो प्रभावित नहीं होता है यह होता है मोललता। मोललता जो होता है ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन का। तो दूसरा क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि दूसरा क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया। दूसरा क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा तो दूसरा में है निम्नलिखित में किसका हिमांक अवनमन अधिकतम होता है। किसका जो हिमांक अवनमन है वो अधिकतम होता है। तो इसका क्या सही आंसर हो जाएगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, के टू एस ओ फोर जो है इसका जो हिमांक अवनमन है वो अधिकतम होता है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं तीसरा क्वेश्चन का। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं कि यह 2013-2015 में पूछा गया, यानी कि जो भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ वो किसी न किसी ईयर में जो है पूछे गए हैं। यहाँ पे है किसी अभिक्रिया का वेग निम्नलिखित प्रकार से व्यक्त होता है। वेग के इंटू ए टू, ए टू मतलब ए का पावर टू है और बी यहाँ पे कुछ नहीं है, इसका मतलब क्या है एक है, यहाँ पे एक है। तो इस अभिक्रिया की कोटि होगी। इस क्वेश्चन को आप भली भांति बना सकते हैं, यानी कि इसमें जो अभिक्रिया की कोटि पूछा जाए तो सिंपल से क्या करना है, उसके घातों को जोड़ देना है। तो यहाँ पर दो घात है और यहाँ पे एक घात है, यानी कि टोटल तीन हो गए, यानी कि इसका क्या हो जाएगा, अभिक्रिया की कोटि तीन हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा B will be right answer हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन का। फोर्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया, ध्यान दीजिएगा। फोर्थ क्वेश्चन में है कॉपर पायराइट का सूत्र है। तो कॉपर पायराइट का सूत्र क्या होगा? तो कॉपर पायराइट का जो सूत्र होता है वो होता है C U F E S two. क्या होता है? C U F E S two जो है कॉपर पायराइट का सूत्र होता है। इसके बाद बात करते हैं पांचवा क्वेश्चन का। पांचवा क्वेश्चन में क्या है, पांचवा क्वेश्चन में है भूपर्पटी यानी कि पृथ्वी में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व है। तो भूपर्पट्टी में जो सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व है वह कौन है? तो वह हो जाएगा आपको एल्युमिनियम। एल्युमिनियम जो है भूपर्पट्टी में जो है सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number C will be right answer for this question. इसके बाद बात करते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन का। सिक्स नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया? कहा गया है निम्न में से किसकी आकृति चतुष्फलकीय है, किसकी आकृति जो है चतुष्फलकीय है ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे N I C L four two का power minus one option number D इसकी जो आकृति है चतुष्फलकीय है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन का। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया कि एन आई सी ओ फोर में एन आई की ऑक्सीकरण अंक है। एन आई की आपको क्या बताना है कि ऑक्सीकरण संख्या क्या है। तो सिंपल सा इसको बनाने के लिए एन आई को निकालना है तो एन आई की जगह एक्स रख दीजिए। इसके बाद सी ओ का क्या होता है, प्रमाण सी ओ का जो ऑक्सीकरण संख्या होता है वो आपको लिख देना है। इसके बाद चार से मल्टीप्लाई कर देना है। इसके बाद जो है एक्स का मान यहाँ से निकाल लेना है। तो यहाँ पर जो सिंपल सा हो जाएगा सी ओ का हो जाता है जीरो, तो जीरो गुना चार यानी कि एक्स बराबर हो जाएगा जीरो, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ। तो डी नंबर इसका will be right answer हो जाएगा सेवन का। इसके बाद बात करते हैं एट नंबर क्वेश्चन का। एट नंबर क्वेश्चन में क्या है? एट नंबर क्वेश्चन में है कि उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है। उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक कौन सा है ये आपको बताना है। आपको ऑप्शन चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो उष्मा और विद्युत का जो है सबसे अच्छा चालक हो जाएगा वो आपको ग्रेफाइट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ग्रेफाइट। उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन का। नाइन नंबर में है एच सी पी इकाई सेल में परमाणु की संख्या है। एच सी पी इकाई सेल जो है उसमें परमाणु की संख्या बताना है। तो एच सी पी का बात करते हैं तो एच सी पी में जो हो जाएगा वो आपको बारह हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं दस नंबर क्वेश्चन का। दस नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, थोड़ा ध्यान से दीजिएगा, मैं हल्का छोटा करता हूँ। दस नंबर में है कि किसी वस्तु के प्रतिक्रिया करने का दर निर्भर करता है। किसी वस्तु के प्रतिक्रिया करने का दर जो है वह निर्भर करता है। किस पे निर्भर करता है? तो वह जो है संकीर्ण भार पर निर्भर करता है। इसका जो ऑप्शन नंबर डी है will be right answer हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन का। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं कि 2016 में, यानी कि मैं जो भी क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ वह किसी न किसी ईयर में जो है पूछे गए क्वेश्चन है। यहाँ पर रिपीटेशन क्वेश्चन भी आपको मिल सकते हैं। यहाँ पे है सिनेबार का सूत्र है, आपको सिंपल सा सिनेबार का सूत्र बताना है। तो सिनेबार का जो सूत्र हो जाएगा एच जी एस सिनेबार का सूत्र होता है। इसके बाद बात करते हैं बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर क्वेश्चन में है कि किस ग्रुप के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। ये जो है 2015 2019 दोनों में रिपीट किए हुए हैं कि किस ग्रुप को जो है तत्व को जो है संक्रमण तत्व कहा जाता है। संक्रमण तत्व कहा जाता है। संक्रमण तत्व का बात करें तो डी ब्लॉक के तत्व को हम लोग सिंपल सा जो है संक्रमण तत्व बोलते हैं, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन में है कि N A three C R C two O four का हॉल थ्राइस में सी आर की उप संयोजक संख्या क्या है? तो इसकी उप संयोजक संख्या बताना है। तो इसकी जो उप संयोजक संख्या आपको सिंपल सा निकालना होगा और निकाल लीजिएगा, इसके बाद फाइंड कर लीजिएगा, तो यहाँ पे आपको जो है तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन का। तो चौदह नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, जरा ध्यान दीजिएगा। चौदह नंबर में कहा गया है कि बेकेलाइट है, तो बेकेलाइट क्या है? तो बेकेलाइट जो है यह एक प्रकार का ताप दृढ़ बहुलक है। बेकेलाइट क्या है? ताप दृढ़ बहुलक है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन का। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया है, H three P O three एक है, H three P O three एक है, तो यह H three P O three एक क्या है? तो यह द्विभास्मिक अम्ल है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन का। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में कौन द्वितीयक सेल है? निम्नलिखित में जो है कौन द्वितीयक सेल है ये आपको बताना है। तो द्वितीयक सेल का बात करें तो द्वितीयक सेल यहाँ पर लेड स्टोरेज बैटरी हो जाएगा, ये याद रखिएगा। या आपको ऑप्शन देख के आंसर बताना है, डायरेक्ट आंसर नहीं बताना है। इसके बाद बात करते हैं सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्वेश्चन में है सामान्य सूत्र C N H two N plus two, plus two वाले यौगिक है। यहाँ पे आपको प्लस टू वाले यौगिक को आपका सिंपल से यहाँ पर क्या बताना है, नाम बताना है। तो यह जो प्लस टू रहेगा तो एल्केन का हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो यह माइनस जो हो जाएगा एल्कीन हो जाएगा। और यहाँ पे जो है कुछ नहीं, यहाँ पे सिंपल से आपको याद रखना है प्लस टू रहेगा तो एल्केन, अगर कुछ भी नहीं रहेगा तो एल्कीन, और माइनस यहाँ पे आ जाए तो वह एल्काइन हो जाएगा। सूत्र याद रखिएगा, आपको भली बात वैसे पता ही होगा। इसके बाद बात करते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, सी ए ओ किसका सूत्र है? सी ए ओ किसका सूत्र है? तो सी ए ओ किसका सूत्र हो जाएगा? कली चूना का सूत्र हो जाएगा, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्लास ट्वेल्थ में। हीलियम का मुख्य स्रोत है, हीलियम का जो मुख्य स्रोत है वो कौन सा है? तो हीलियम का जो मुख्य स्रोत है वो सूर्य है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं बीस नंबर क्वेश्चन का। बीस नंबर क्वेश्चन में है कि एक्स ई एफ फोर की आकृति है, एक्स ई एफ फोर की जो आकृति है वह कौन सी हो जाएगी? तो यहाँ पे जो है हो जाएगा इसका सही आंसर वर्ग समतलीय, जो है इसको क्वाइल सिंपल से हम बोल सकते हैं स्क्वायर प्लेनर भी बोल सकते हैं। तो इसका सही answer option number B will be right answer हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में है कि मालाकाइट अयस्क है, मालाकाइट क्या है? एक प्रकार का अयस्क है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि मालाकाइट जो है किसका अयस्क है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, लोहा, कॉपर, जिंक और सिल्वर। यहाँ पर कौन सा आंसर हो जाएगा? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो आपका लोहा हो जाएगा। Option number A will be right answer for this question. इसके बाद बात करते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन का। बाईस नंबर क्वेश्चन में है कि बिस्कत, यहाँ पे बिस्कत नहीं बिस्मत बोल सकते, बिस्मत की सबसे अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था है। तो बिस्मत की सबसे अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था यहाँ पे कौन सी हो जाएगी? तो यहाँ पे जो हो जाएगा प्लस फाइव जो है यहाँ पे बिस्मत की जो है अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था हो जाएगी। इसके बाद बात करते हैं तेईस का क्वेश्चन। तेईस नंबर क्वेश्चन में है कि निम्नलिखित में कौन सा सबसे शक्तिशाली ऑक्सीकारक पदार्थ, यहाँ पे ऑक्सीकरण नहीं पूछा गया, ऑक्सीकारक पदार्थ पूछा गया। तो ऑक्सीकारक पदार्थ का बात करें तो यहाँ पर आई टू हो जाएगा, यानी कि option number B will be right answer. आपको ऑप्शन देख के बताना है, डायरेक्ट नहीं बता देना है। यहाँ पर क्लोरीन है, आयोडीन है, फ्लोरीन है और ब्रोमीन हो जाएगा। तो यहाँ पर सिंपल सा आयोडीन हो जाएगा, आई टू हो जाएगा। Option number B will be right, right हो जाएगा फॉर दिस क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन का।
सल्फाइड अयस्क का समाहरण किया जाता है। सल्फाइड अयस्क देख सकते हैं, ये क्वेश्चन 2015 और 17 में पूछे गए हैं। सल्फाइड अयस्क का समाहरण किया जाता है तो किसके द्वारा समाहरण किया जाता है सल्फाइड अयस्क का? तो यह जो किया जाता है फेन उत्प्लावन विधि के द्वारा। आप भले भांति पढ़े होंगे तो आपको पता होगा। इसके बाद बात करते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन। पच्चीस नंबर क्वेश्चन में है निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है? प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर मैग्नीशियम हो जाएगा। मैग्नीशियम जो है प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है। इसके बाद बात करते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन का। छब्बीस नंबर क्वेश्चन में क्या है कि निम्न में से कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है? यहाँ याद रखिएगा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है पूछा गया है, तो नहीं क्या बात करें तो यहाँ पर जो है प्रकाशिकीय क्रियाशीलता जो ये नहीं है, बाकी तीनों है। इसके बाद बात करते हैं सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। सत्ताईस नंबर कार्बन की संयोजकता, कार्बन की ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, इसका क्या होगा आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। इसके बाद बात करते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का। बेंजीन का सामान्य सूत्र, बेंजीन का सामान्य सूत्र पूछा गया तो ये जो हो जाएगा सी सिक्स एच सिक्स, सबको पता होगा। इसके बाद बात करते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन, और उनतीस नंबर क्वेश्चन में है नाइट्रिक अम्ल तैयार किया जाता है। तो नाइट्रिक अम्ल किसके द्वारा तैयार किया जाता है? नाइट्रिक अम्ल जो है वो आपको तैयार किया जाता है ओसवाल्ड विधि के द्वारा तैयार किया जाता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं तीस नंबर, और यह जो है वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद जो है आपको पार्ट टू अपलोड कर दिया जाएगा, आपको मिल जाएगा। यहाँ पे है K two N S C N four का I P C नाम बताना है। तो I P C नाम अगर आप इसका लिखिएगा तो सिंपल से आपको के टू यानी कि पोटासियम हो जाएगा। इसके बाद N I C N four को बोल फोर बोलते हैं यानी कि टेट्रा हो जाएगा, और सी एन को साइनो बोलते हैं, और निकेल, और इसके बाद ऑक्सीकरण संख्या निकालिएगा। यहाँ पे आपको option number B will be right answer for this question. तो मिलते हैं अगले वीडियो में।